हेलो गाइस, आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो पे 15 से 20 ऐसे STOCK हैं जिसके रिजल्ट्स आने वाले हैं और अगर आपके पास है ये STOCK तो आप थोड़ा सा सतर्क रहिएगा। देखिए, सबसे पहला STOCK है इन्फोसिस लिमिटेड का और आज अपडेट पार देख पा रहे होंगे 14 अक्टूबर का। तो इन्फोसिस का आज RESULT है, बहुत तगड़ी कंपनी है और कंपनी का ग्रोथ देख लीजिए बहुत ही ज़बरदस्त है। फाइनेंशियल कंडीशन अगर देखना चाहते हैं एकदम स्टेबिलिटी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स अगर देखना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पे देख पाएंगे और शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे ये प्रमोटर्स की होल्डिंग है। और अगर आप पब्लिक होल्डिंग्स पे जाइएगा तो seven point nine one percent, sorry seven point one nine percent L I C, S B I mutual funds, H D F C mutual fund, I C I C Prudential, government of Singapore और I C I C Prudential life insurance corporation limited और ना जाने कितने और भी यहाँ पे नीचे होंगे। तो ये एक बेहतरीन कंपनी है और कंपनी इतनी तगड़ी है कि आपको पैसे बना के ही दे रही है। अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे डिलीवरीज अच्छे खासे उठाए जा रहे हैं और टेक्निकली ये STOCK आपको देख रहे हैं पाँच सालों में कभी भी आपको पैसे डुबाने की कोशिश नहीं किया है। स्प्लिट बोनस की तो झड़ियाँ लगा दी है कंपनी ने और डिविडेंड की। तो ये था पहला STOCK. दूसरा टाटा एलेक्सी। टाटा एलेक्सी के बारे में आपको क्या बताऊं, टाटा एलेक्सी का फाइनेंशियल कंडीशन देख के आपको समझ में आएगा। 2016 में कंपनी का 800 करोड़ की यहाँ पे फाइनेंस जो एसेट्स थी वो है और यहाँ पे देखिए 2020 आते आते कंपनी ऑलमोस्ट डबल कर चुकी है अपने इस एसेट को। शेयर होल्डिंग्स की बात की जाए तो कौन-कौन लोग इस पे माल उठा रखे हैं, तो यहाँ पे देखिए नॉन इंस्टीट्यूशन में वैसी कोई बहुत ज़बरदस्त होल्डिंग्स नहीं है, बट कंपनी का अगर हम लोग रिटर्न्स देखेंगे तो कंपनी का रिटर्न्स ओवरऑल बहुत तगड़ा पाँच सालों में। तो ये था दूसरा STOCK. अगर आपके पास है तो डेफिनेटली बहुत अच्छा STOCK है। डेन नेटवर्क आपको पता है रिलायंस इंडस्ट्री ने इसे एक्वायर की है और रिलायंस इंडस्ट्री के मैनेजमेंट के तले कंपनी अच्छा काम भी कर रही है। ये आपको देखने को मिलेगा इसके चार्ट स्ट्रक्चर पे। मैं एक साल का चार्ट दिखाऊंगा। देखिए STOCK कहाँ से कहाँ पहुँच गया। लगभग तीस रुपये का था STOCK और अभी रिसेंटली जो हाई बना है 107 का बना है। अभी इस क्वार्टर का जब RESULT आएगा कंपनी का तो RESULT काफ़ी ज़्यादा मायने रखेगा। तो अगर आपके पास है ये शेयर्स, और देखिए दो दिनों में इसमें कितना ज़बरदस्त तेज़ी भी आई थी रिजल्ट्स के पहले, और देखिए कल थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है। तो न्यूज़ के बेसिस पे प्रॉफिट बुकिंग हो चुकी है क्योंकि RESULT अगर थोड़ा सा धीमा हुआ तो STOCK और भी नीचे जा सकता है। अगर आ, हम लोग बात करेंगे इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे आपको नज़र आएगा कि जियो यहाँ पे futuristic digital, Jio television, Jio digital और यहाँ पे इसीलिए मैंने कहा था रिलायंस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट लिमिटेड। तो रिलायंस की लगभग 82 परसेंट की हिस्सेदारी इस कंपनी में है, तो ऑलमोस्ट ये रिलायंस इंडस्ट्री की ही कंपनी है। उसके बाद है टाटा स्टील, बीएसएल है, रिलायंस इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर है, टीटागढ़ वेगन है, रेलवे स्टॉक, रेलवे के सेगमेंट पे काम करने वाली आदित्य बिरला मनी, बहुत तगड़ी कंपनी ये भी है, गोवा कार्बन लिमिटेड है, उसके बाद जीटीएल इंफ्रा है, सीएचडी केमिकल्स है, इंटरनेशनल स्टेबल हाउसेस है, गुजरात होटल्स है, पीएएलएम ज्वेलर्स है और उसके बाद और दो तीन STOCK है। मुझे ऐसा लगता है कि इन सभी स्टॉक्स पे शायद आपकी पोजीशन ना हो, बट आने वाला जो इस आज का RESULT सेगमेंट है इसमें से अगर आपके पास कोई STOCK है तो डेफिनेटली आज आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए, RESULT देखना चाहिए और उसके बाद आगे कैरी करना चाहिए। और मैं आशा करता हूँ कि अभी मैं आपको सारी STOCK की डिटेल्स पहले ही बता दूंगा कि RESULT आपका कल आने वाले स्टॉक्स के RESULT आज ही आपको शाम तक मिल जाएंगे। ये सीरीज में मैं स्टार्ट किया हूँ, ये सीरीज़ कंटिन्यू रखूँगा जब तक सारे स्टॉक्स की RESULT ख़त्म नहीं होती है। तो चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। इसी तरह आपको जो खास STOCK रहेंगे उसके कुछ फंडामेंटल्स भी मैं आपको इस वीडियो पे दिखाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए। और अगर आपके पास है कोई STOCK तो ज़रूर आप आज वॉच कीजिए। Thank you.